हम ना हमारे चैनल पे गेमिंग टाइप के गैजेट्स बहुत review करते रहते हैं, पर आज जो हमारे पास एक डिवाइस आई है rapoo की तरफ से, ये है एक low profile wireless keyboard mouse का combo. और ये combo लुक्स वाइज तो तगड़ा है और काफी तगड़े फीचर्स के साथ आता है। आप इसके keyboard mouse को मल्टीपल डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर सकते हो साइमल्टेनियसली। और ये ना 3000 रुपीज का चल रहा है जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूं। और क्या ये एप्पल के मैजिक कीबोर्ड की रिप्लेसमेंट बन सकता है? तो डब्बा खोलते हैं और जानते हैं फिर। यहाँ पे इस टाइप का बॉक्स मिल जाता है हमारे को। इसके अंदर से भाई ये निकल गया हमारा mouse. ओ भाई साहब, लग रहा है ना बिल्कुल एप्पल के mouse जैसा। ओ भाई, यहाँ पे आप कीबोर्ड देखो यार, कितना पतला सा कीबोर्ड है। इस तरफ से हमारे को मोटा मिलता है। ऑब्वियसली यहाँ पे हमारी बैटरी वगैरह आएगी। और बाकी यहाँ पे कीबोर्ड की लुक्स देखो, कितना मिनिमलिस्टिक और लो प्रोफाइल कीबोर्ड है ये। और इसके अंदर हमारे को ब्लैक कलर मिलता है। इसका mouse तो पूरा ब्लैक कलर का है, लेकिन व्हाइट कलर का जो mouse है वो डुअल टोन में है, लाइक एक ग्रे कलर है और ऊपर की तरफ व्हाइट है। और जो इसका ब्लैक कलर है वो ऊपर से तो ब्लैक है, साइड से वैसे सिल्वर कलर की यहाँ पे एक स्ट्रैप मिल जाती है, और पीछे की तरफ से हमारे को ब्लू कलर का मिलता है। तो अपनी चॉइस के हिसाब से इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो, आपका जैसा सेटअप हो, लाइक व्हाइट है या ब्लैक है, ब्लैक एंड व्हाइट है, आपकी मर्जी। इस कीबोर्ड की थिकनेस सिर्फ 4.9 mm है, मतलब देखो कितना पतला है ये। और यहाँ पे एल्यूमिनियम एलॉय इन्होंने यूज कर रखा है, तो बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी खासी सॉलिड है। और हाँ, एक और अच्छी चीज, इन्होंने यहाँ पे सेल डाल के दिए हैं कीबोर्ड में भी एंड इवन mouse में भी। और mouse के अंदर हमारे को 2.4 गीगाहर्ट्ज वाले डोंगल भी मिल जाती है। और इस keyboard mouse combo का सबसे highlighting feature multi device connectivity. यहाँ पे आप कीबोर्ड के ऊपर 1 2 3 4 देख सकते हो, तो यहाँ पे तीन ब्लूटूथ डिवाइस प्लस एक डोंगल, कीबोर्ड टोटल चार डिवाइसेस के साथ कनेक्ट हो जाता है। और जो इसका mouse है ये टोटल तीन डिवाइस के साथ कनेक्ट होता है, एक 2.4 गीगाहर्ट्ज डोंगल के साथ हो गया और बाकी दो ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट होते हैं। तो भाई हमने keyboard mouse का combo यहाँ पे लगा लिया है और अभी ये हमारा keyboard mouse हमारे पीसी से कनेक्टेड है। अब आप ये देख सकते हो rapoo 5.0 केबी करके दिखा रहा है, तो हमारा कीबोर्ड शो कर गया। अब मैं इसको यहाँ पे कर दूंगा कनेक्ट। अब हमारा एक डिवाइस से ये कीबोर्ड कनेक्ट हो चुका है। अब एफ एन प्लस ब्लूटूथ 2 को हम होल्ड करके रखेंगे यहाँ पे। अब ये फिर से पेयरिंग मोड पे चला जाएगा, तीन सेकंड होल्ड करके रखना है। सेकंड डिवाइस हमारी आईफोन, यहाँ पे rapoo 3.0 केबी और 5.0 केबी दोनों आ रहा है, तो हमने 5.0 ऑलरेडी पेयर कर रखा है, 3.0 पे पेयर कर देंगे। ये हमारा अब आईफोन से कनेक्ट हो चुका है। अब सिमिलरली थ्री को होल्ड करके थर्ड डिवाइस से कनेक्ट करना है। अब तीसरा ब्लूटूथ डिवाइस हो गया हमारा ये एंड्रॉइड मोबाइल फोन। तो ये बेसिकली मैंने चार डिवाइस से कनेक्ट कर दिया, एक ब्लूटूथ इससे, एक ब्लूटूथ इससे, एक ब्लूटूथ इससे और एक हमारा मेन डोंगल के थ्रू पीसी कनेक्टेड है। और इसको शिफ्ट करना बहुत आसान है, एफ एन प्लस वन दबाता हूं मैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हो मेरा ये वाला पीसी वर्क करना शुरू हो गया। एफ एन प्लस टू मैं यहाँ पे दबाऊंगा तो आप यहाँ देख सकते हो मेरे आईफोन में वर्क करने लग गया। और एफ एन प्लस थ्री दबाऊंगा मैं यहाँ पे, मेरे एंड्रॉइड फोन में वर्क कर रहा है। और एफ एन प्लस फोर दबाते हैं तो ये हमारा मेन पीसी पे चलने लग गया। तो ये सिंगल कीबोर्ड हमारे चार डिवाइस से कनेक्टेड है। अब ये mouse हमारा डोंगल मोड पे है, तो हमारा ये पीसी से चल रहा है। इसके पीछे ना पे ब्लूटूथ का बटन दे रखा है, इसको जस्ट आपको होल्ड करके रखना है तीन से चार सेकंड के लिए, ये पेयरिंग मोड पे चला जाएगा। उसके बाद मैक्सिमम दो डिवाइस आप इसको और कनेक्ट कर सकते हो, जैसे कीबोर्ड को करा था, और बटन दबा दबा के हम डिवाइस पे शिफ्ट कर सकते हैं। और जैसे कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और 2.4 गीगाहर्ट्ज कनेक्टिविटी के साथ आते हैं, तो किसी भी डिवाइस में आप चला सकते हो, चाहे एंड्रॉइड हो, मैक हो, विंडोज हो, आईपैड ओएस हो या क्रोम ओएस आप चला रहे हो, एंड्रॉइड टीवी आप चला रहे हो, सब डिवाइसेस पे कनेक्ट हो जाएगा। और आईफोन वाले, अरे खुश हो जाओ भाई, आईफोन में भी कनेक्ट होता है क्योंकि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है। जब हम पेयरिंग मोड पर डालते हैं तो आईफोन में शो हो जाता है और आईफोन के अंदर हम टाइपिंग वगैरह इससे कर सकते हैं।
हैप्पी। और यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं F1 से लेके F12 keys के ऊपर, जो Fn के साथ आप यूज कर सकते हो। जैसे मल्टीमीडिया कीज हो गई यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह फॉरवर्ड बैकवर्ड, तो ये भी डे टू डे लाइफ में काफी काम आ जाता है। और जो इसका mouse है 1300 डीपीआई ये सपोर्ट करता है एंड इसके अंदर कोई डीपीआई कंट्रोल नहीं है। Mouse की सेंसिटिविटी आप कम कर सकते हो अपनी डिवाइस सेटिंग में जाके, फिर चाहे आप किसी भी डिवाइस पे यूज कर रहे हो। वैसे जो इसकी बाय डिफॉल्ट सेंसिटिविटी है वो बिल्कुल सही है, मतलब normal day to day task करना हो, ऑफिस वर्क वगैरह करना हो, उसमें मेरे को पर्सनली सही लगा। और भाई ब्रांड का कहना है कि एनर्जी सेविंग टेक्नोलॉजी इनके अंदर यूज हो रखी है, तो बारह महीने तक इसकी बैटरी चलेगी लाइक कीबोर्ड और mouse की। और अगर ड्यूरासेल डाल दोगे तो, तो उसके बाद तो क्या ही बातचीत फिर। एंड भाई ऑब्वियसली इतनी मैं चेक कर नहीं पाया, बारह बारह महीने बाद review बनाएंगे तो हो गया काम तुम्हारे चैनल का फिर But yes, wireless keyboard mouse जो combo होते हैं ना, इनकी बैटरी बहुत चलती है।
खत्म।
मैं पर्सनली पहले भी काफी टेस्ट कर चुका हूं। अब जरा एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं। टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया रहता है, काफी लो प्रोफाइल कीज है इसकी, तो वही चिकलेट वाला एक्सपीरियंस मिलता है। और जो ऑफिस वर्क वगैरह करते हैं, बेसिक टाइपिंग करते हैं, साइलेंट फीडबैक है, कोई सच खटपट पटपट नहीं है। रात में अगर आप रूम में बैठ के काम कर रहे हो और आपके रूम में कोई सोया हुआ है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, काफी साइलेंट सा एक्सपीरियंस है। एक बार मैं सुनवा भी देता हूं आपको। और तो और mouse के जो क्लिक्स है ना वो भी साइलेंट है, कोई कचकच नहीं है। इसकी बात सुनो, इतनी क्लोज रखने के बाद वो टक टक सुनाई दे रही है। नॉर्मली जो एक ह्यूमन का डिस्टेंस होता है ना उस पर सुनाई नहीं देता बिल्कुल भी। और लेटेंसी मेरे को ऐसा फील नहीं हुई दोनों keyboard mouse के मामले में, बट वैसे मैंने लेटेंसी टेस्ट आपके लिए रिकॉर्ड करा है, आप एक बार उस पर भी नजर मार लो। तो भाई ये था पूरा review rapoo की तरफ से 9300M wireless keyboard mouse combo का। तो अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, आपको क्लटर फ्री डेस्क चाहिए, बिल्कुल लैपटॉप के साथ आपको keyboard mouse का combo लगाना है और एकदम सिंपल नो वायर का झंझट, और तो और स्लिम एंड लो प्रोफाइल, और अगर एप्पल का मैजिक कीबोर्ड मैजिक mouse खरीदने का बजट नहीं है तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हो। लुक्स कितनी प्यारी है एंड ओवरऑल दिखने में भी डेस्क पे अच्छा लगता है ये। और अगर आप ऑलरेडी कोई keyboard mouse का combo यूज कर रहे हो इस टाइप का कोई बढ़िया सा, तो मेरे को बताना कॉमेंट सेक्शन में कि इसका ऑल्टरनेट है, इससे बेटर है या इससे बेकार है, और ये आपको कैसा लगा वो भी आप लिख सकते हो, औरों के लिए हेल्प हो जाएगी। एंड अगर हमारी वीडियो में दिखाया हुआ कोई भी प्रोडक्ट आपको चेकआउट करना हो या बाय करना हो, व्यू प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके आप वहां पे देख सकते हो। और अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, वीडियो को लाइक किया वो भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।